उन्नीस सौ बानवे में फिल्म yalgaar रिलीज हुई थी। इस फिल्म में mukesh khanna ने खुद से दस साल बड़े एक्टर feroz khan के पिता का किरदार निभाया था। अब बत्तीस साल बाद उन्होंने अपने इस रोल के बारे में बात की। एक इंटरव्यू के दौरान mukesh khanna ने कहा, बॉलीवुड के लोगों ने इसे लाफिंग पॉइंट बना दिया था। बॉलीवुड ठिकाना के साथ बातचीत में mukesh khanna ने कहा, फिल्म में एक सीन था जब मैं और फिरोज ब्रेकफास्ट टेबल पर बैठे थे, जहां वो मुझे पापा कहकर बुला रहे थे। इंडस्ट्री के लोगों ने इसे लाफिंग पॉइंट बना दिया था। मैं इंडस्ट्री में मजाक बन गया था। mukesh khanna ने कहा, मेरे और feroz khan के बीच चीजें तब बिगड़ी जब फिल्म के प्रीमियर में उन्हें स्टेज पर नहीं बुलाया गया था। उस घटना के बाद मैं feroz khan को इग्नोर करने लगा था, लेकिन जब संजय खान की बेटी की शादी में हम मिले तो feroz khan ने गौर किया कि मैं उन्हें इग्नोर कर रहा हूँ। तब वो मुझसे आकर मिले और मैंने उन्हें बताया था कि yalgaar फिल्म के प्रीमियर के दौरान जो कुछ भी हुआ था मैं उससे नाराज़ हूँ। तो उन्होंने मुझसे कहा कि मुकेश, मैं टेंशन में था और मेरे दिमाग से निकल गया था। तब मैंने उनसे कहा कि सर, लोगों ने मुझे आपके पिता के रोल में स्वीकार नहीं किया। इस पर उन्होंने मुझसे कहा था कि मैंने तुम्हें तुम्हारी पितामह की इमेज की वजह से लिया था। उनका ये जवाब सुनकर मेरे पास कुछ कहने के लिए नहीं था और मैं चुप हो गया था। mukesh khanna ने आगे बताया, मैंने फिल्म का ऑफर रिजेक्ट कर दिया था, लेकिन फिर feroz khan की टीम से कोई मेरे पास आया था। उन्होंने मुझसे कहा था कि आप फिल्म में कमिश्नर होंगे, आप एक डॉन के साथ काम कर रहे हैं जिसका किरदार कबीर बेदी ने निभाया है, जबकि feroz khan एक इंस्पेक्टर का किरदार निभाएंगे जो आपका बेटा भी है। लेकिन उस वक्त मेरे दिमाग में बस यही चल रहा था कि मुझे ये फिल्म नहीं करनी है। हालांकि दूसरे नरेशन में मैंने फिल्म के लिए हाँ कर दिया था। बता दें, छह अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे को feroz khan की फिल्म yalgaar रिलीज हुई थी। उनकी फिल्म का क्लैश अजय देवगन की फिल्म जिगर से हुआ था, जो सुपरहिट रही थी। हालांकि क्लैश के बाद भी फिल्म yalgaar ने अच्छी कमाई कर ली थी। इस फिल्म को क्रिटिक्स से मिले जुले रिव्यू मिले थे। इस फिल्म के सभी गाने हिट थे, लेकिन एक गाना सुपरहिट हुआ था जिसका नाम आखिर तुम्हें आना है, जरा देर लगेगी है। feroz khan के अलावा फिल्म में मनीषा कोइराला, संजय दत्त, विक्की अरोड़ा, कबीर बेदी, नगमा, mukesh khanna, दीप्ति नवल और नीना गुप्ता जैसे कलाकार नजर आए थे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और ऐसे वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।